jai hind दोस्तों, welcome to missile classes. दोस्तों आप लोगों ने इतना सारा कमेंट किए कि मुझे देखकर लगा कि नहीं, सेमेस्टर सिक्स से रिलेटेड अभी एग्ज़ाम चल रहा है तो मुझे बताना चाहिए। तो आज मैं आप लोगों के सामने political science semester six के political science subject political science और कोर थर्टीन और फोर्टीन का पेपर लेकर आया हूं, जो क्वेश्चन दो हज़ार बीस में पूछे गए हैं आज मैं बताने वाला हूं। दोस्तों इसी प्रकार से क्वेश्चन दो हज़ार इक्कीस यानी जो आप लोग एग्ज़ाम देने वाले हैं इसी प्रकार से पूछे जाएंगे। तो चलिए बिना देर किए सबसे पहले हम लोग देखते हैं एम सी क्यू जो दो हज़ार बीस में पूछे गए थे। तो दोस्तों पहला एम सी क्यू है, एम सी क्यू मैं बता रहा हूं दोस्तों, अगर आपको एम सी क्यू का आंसर मालूम नहीं है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे, मैं उसका आंसर भी बताऊँगा। दोस्तों ध्यान से देखिए, जैसे क्वेश्चन नंबर वन में लिखा है, समतावादी व्यवस्था के अंत के बाद उत्पन्न होने वाले राजनीतिक व्यवस्था कौन सी थी। तो इसी प्रकार से आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो यहाँ से देखकर आप नेट में सर्च मार सकते हैं दोस्तों, गूगल पे जाकर यहाँ देख सकते हैं और कोई भी क्वेश्चन हो गूगल पे सर्च करें तो आपको आंसर आराम से मिल सकता है। तो दोस्तों चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्राकृतिक अधिकारी की घोषणा किस क्रांति द्वारा की गया था? यह अमेरिका, यूरोप, फ्रेंच या बेसाइन, ये सब सब आप गूगल पे देख सकते हैं। अगला है, नारीवाद आंदोलन का मूल्य आधार क्या है। इसी प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाएंगे दोस्तों आप लोगों से। ध्यान से देखिए किस प्रकार से पूछे जा रहे हैं। लोक लोकतंत्र का बहुलवादी सिद्धांत किसने दिया। ये सब अगर आप लोग थ्योरी पार्ट पढ़े हैं तो बहुत ही ईजी है। जैसे दोस्तों है मोस्का की रचना किसने किया है, ये सब सब आपको गूगल पे मिल जाएंगे। अगला दिया है, डेविड ईस्टन ने व्यवहारवादी के कितने लक्षण बताए थे। ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। किसने विचारधारा शब्द प्रयोग किया? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा हीगल। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यही क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा दोस्तों, आप लोग बिल्कुल घबराए नहीं। अगला दिया है, महात्मा गांधी विश्वास नहीं करते थे किसमें? हिंसा में, सांप्रदायिकता में, नैतिकता विहीनता में या इनमें से सभी। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option number four, all of these. अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है कि जेम्स ब्राइस ने किस देश को लोकतंत्र का पुश्तैनी घर कहा? तो ये दोस्तों सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी अमेरिका। अगला देखते हैं। अगला दोस्तों यहाँ तक टेन क्वेश्चन ही आपसे पूछा गया था दो हज़ार बीस के एग्जाम में। दो जो political science related core thirteen के पेपर में सिर्फ टेन ही क्वेश्चन एम सी क्यू पूछा गया था। अब दिया है दोस्तों शॉर्ट क्वेश्चन। अब हम लोग चलते हैं शॉर्ट क्वेश्चन की ओर। तो दोस्तों शॉर्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था कि किन्हीं दो शब्द का किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर देना है। जैसे आपसे चार प्रश्न पूछा गया तो उनमें से दो ही प्रश्न का उत्तर देना है। जैसे पहला दिया है, व्यवहारवाद की विशेषता बताएं या नववाम पक्ष किसे कहा जाता है। या तो दोस्तों आप ये भी लिख सकते हैं कि राजनीतिक एवं सामाजिक परिवर्तन का सिद्धांत, या तो आप ये भी बोल सकते हैं कि लोकतंत्र का भविष्य, ये भी बोल सकते हैं। अगला देखते हैं दोस्तों, इन इन चारों में से किसी दो प्रश्न का आप उत्तर दे सकते हैं। अब हम लोग चलते हैं लॉन्ग क्वेश्चन, ये तो सबसे इंपॉर्टेंट है।
लॉन्ग क्वेश्चन दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है और लॉन्ग क्वेश्चन मैं वादा करता हूं दोस्तों, आप लोग बिलीव करें मेरे बात कि जो मैं बता रहा हूं इसी से रिलेटेड आपका एग्जाम में पूछे जाएंगे। अगर नहीं पूछे जाएंगे तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे। जैसे दोस्तों पहला दिया है उत्तर व्यवहारवाद क्या है, इसके प्रमुख लक्षणों का परीक्षण करें। या आपसे पूछा जाएगा राजनीतिक सिद्धांत के पतन पर एक निबंध लिखे। यही सब क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं। अगला दिया है जो दोस्तों जैसे राजनीतिक सिद्धांत के पुनरुत्थान से आप क्या समझते हैं, यह भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगला दिया अगला दिया है क्वेश्चन नंबर फाइव, ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। विचारधारा के अंत से आप क्या समझते हैं, यह क्वेश्चन नोट करें दोस्तों, यही क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा आपके एग्जाम में। इसकी विशेषता क्या है, जैसे क्वेश्चन नंबर सिक्स में दिया है अस्तित्ववाद क्या है, इसके लक्षणों की चर्चा करें। अगला दिया है दोस्तों नागरिक, यह तो बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नागरिकता का क्या अभिप्राय है, इसके सिद्धांतों का वर्णन करिए। ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आएंगे दोस्तों मेरे तरफ से, ये याद रखें। अगला दिया है उदारवाद क्या है, इसकी विशेषता लिखें। यही सब क्वेश्चन आपसे कोर थर्टीन में पूछे गए थे। तो चलिए हम लोग बिना देर के आप क्वेश्चन देखते हैं फोर्टीन चैप्टर यानी कोर फोर्टीन के क्वेश्चन को। तो कोर फोर्टीन दोस्तों ये पॉलिटिकल साइंस से रिलेटेड है, ये आप लोग याद रखें, और ऑनर्स पेपर का ही है दोस्तों जो मैं बता रहा हूँ अभी। तो सबसे पहले देखते हैं कोर फोर्टीन में कौन सा ऑब्जेक्टिव पूछे गए थे। इसमें भी दस एक ऑब्जेक्टिव पूछे गए थे। पहला है दोस्तों, किस देश के संविधान का अधिकांश भाग परंपराओं पर आधारित है? तो याद रखिएगा यह है ब्रिटेन, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला दिया है संविधानवाद होता है, संविधानवाद क्या होता है? तो याद रखिएगा गतिशील, डायनामिक। अगला दिया है दोस्तों कौन सा विचारक पाश्चात्य राजनीतिक चिंतन में संविधानवाद का जनक माना जाता है? तो याद रखिएगा यह भी अरस्तु, जिसे इंग्लिश में एरिस्टोटल कहा जाता है। अगला देखते हैं ऑप्शन क्वेश्चन नंबर डी, लोकतंत्र का प्राण कहा जाता है। दोस्तों याद रखिएगा लोकतंत्र का प्राण किसे कहा जाता है, ये भी नेट में आप सर्च करके लिख सकते हैं। अगला दिया है दोस्तों किन्हें अज्ञात साम्राज्य कहा जाता है? तो याद रखिएगा ये है दबाव समूह, प्रेशर ग्रुप्स। अगला दिया है अमेरिका में कौन सी दल प्राणी प्रणाली पाई जाती है? तो याद रखिएगा द्विदलीय प्रणाली, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड आपको शॉर्ट क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं एग्जाम में। अगला दिया है कौन सी सरकार जनमत पर आधारित होता है? तो दोस्तों जनमत पर कौन आधारित होता है, गूगल पे सर्च करके आप देख सकते हैं। अगला दिया है शक्ति पृथक्करण सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा मॉन्टेस्क्यू, इसका सही उत्तर हो जाएगा मॉन्टेस्क्यू। अगला देखते हैं, अगला दिया है स्वस्थ जनमत के निर्माण में बाधक है। स्वस्थ निर्माण के जनमत में कौन बाधक है दोस्तों? याद रखिएगा ये इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्षेत्रीय असंतुलन। अगला देखते हैं व्यवस्थापिका के पतन के क्या कारण है। व्यवस्थापिका के पतन के क्या कारण है? तो देखिए आपके सामने चार ऑप्शन है, आप देख सकते हैं, या तो गूगल पे सर्च करके आप, सबसे आसानी बात यह है दोस्तों आप गूगल पे सर्च करें, यही सब क्वेश्चन रिपीट होते हैं। अब चलते हैं हम लोग शॉर्ट क्वेश्चन की ओर।
दोस्तों शॉर्ट क्वेश्चन है, किन्हीं दो प्रश्न के उत्तर दे। आपके सामने चार प्रश्न है, उनमें से किन्हीं दो प्रश्न का उत्तर देना है। जैसे लचीले और कठोर संविधान में अंतर बताएं, ये पहला है। हित समूह की विशेषता बताएं, या तो आप दोनों में से अगर नहीं जानते हैं तो तीसरा और चौथा देखें। राजनीतिक दलों के आवश्यक तत्वों को लिखें या स्वस्थ जनमत के निर्माण में बाधाओं का उल्लेख करें। ये शॉर्ट क्वेश्चन है, चार में से दो आपको लिखना जरूरी है। अब हम लोग चलते हैं लॉन्ग क्वेश्चन की ओर। जो लॉन्ग क्वेश्चन होता है दोस्तों, यह पंद्रह मार्क्स के पूछे जाते हैं। संविधान को परिभाषित करें, संविधान और संविधानवाद के बीच अंतर की व्याख्या करें एवं संविधानवाद के महत्व को लिखें। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला दिया है पृथक्करण, शक्ति पृथक्करण सिद्धांत की व्याख्या करें एवं बताएं कि यह कहाँ तक अवांछनीय और व्यवहारिक है। अगला प्रश्न है दलीय व्यवस्था के गुण तथा दोषों की व्याख्या करें एवं दल पद्धति के दोषों दूर करने के उपायों को वर्णन करें। यही सब क्वेश्चन पूछे जाते हैं दोस्तों। ये सब थर्टी क्वेश्चन का है, थर्टी नंबर का क्वेश्चन है। अगला दिया है ब्रिटेन, अमेरिका, फ्रांस, स्विट्जरलैंड तथा चीन की राजनीतिक पद्धतियों में दबाव समूह की भूमिका का वर्णन करें। या तो आप यह भी लिख सकते हैं दबाव समूह के अर्थ, परिभाषा एवं प्रकृति की विवेचना करें। दोस्तों ये सब क्वेश्चन थर्टी मार्क्स के हैं। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, जनमत क्या है? स्वस्थ जनमत के निर्माण के लिए आवश्यक शर्तों का उल्लेख करें। या तो आप बोल सकते हैं कि संयुक्त राज्य अमेरिका के सिद्धांतों की सामाजिक एवं आर्थिक आधारों का वर्णन करें। आप लोग सोचते होंगे दोस्तों कि लॉन्ग क्वेश्चन में कितना लिखना है, तो लॉन्ग क्वेश्चन में तीन ही लिखना है। मेरे दोस्तों लॉन्ग क्वेश्चन में आप लोगों को सात आठ क्वेश्चन दिए होते हैं, उनमें से तीन ही प्रश्न का उत्तर देना होता है। अगला दिया है और अंतिम प्रश्न है कोर फोर्टीन का, आधुनिक राज्य में विधायिका के महत्व का विवेचना कीजिए, बीसवीं शताब्दी में विधायकों के पतन के कारणों की समीक्षा करें। यही सब क्वेश्चन कोर थर्टीन और फोर्टीन दो हज़ार बीस में पूछे गए थे। दोस्तों अगर आप लोगों को आंसर ऑब्जेक्टिव का आंसर मालूम नहीं है तो कमेंट बॉक्स में बताएं जरूर, मैं नेट से गूगल से सर्च करके आप लोगों को जरूर फिर से एक वीडियो अपलोड कर दूंगा। तो चलिए हम लोग अब चलते हैं डी एस सी पेपर थ्री और डी एस सी पेपर फोर। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।